हेलो एवर्बड़ी एंड वेलकम टू गोहाश हाईटरबाद पीवीजे एड्यूकेशनल अकाडेमी मलकपेट हैटरबाद ने एक खास प्रोग्रेम रखा था जिसका टॉपिक था नौजवान जिन्दगी कैसे गुजारें और किस मकसद के साथ जिन्दगी गुजारना और किस नियत के साथ जिन्दगी गुजारना और यह जिन्दगी क्यूं मिली और इसके देने का मकसद क्या है और इसको किस तरह गुजारना इसके बारे में थोड़ा साबसे खिताब करें। जिसके स्पीकर थे मीर मुहतशम अली खान जो कि प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर है और मिस्टर वर्ल है दो हजार साथ इस एकडेमी की डिरेक्टर है मुहमद जाहिद, कोर्स डिरेक्टर है मुहमद सिराज़ुदीन यह प्रोग्राम काफी कामयाब रहा और कई सारे बच्चों ने काफी अच्छी स्थीक ली और प्राइस डिस्टिशन प्रोग्राम किया म.A. हफीज ने जो कि प्रेसिडेंट है ट्रेडेशनल रस्लिंग एस्सोसेशन आफ तेलेंगना की इस प्रोग्राम के ओनरेबल गेस्ट थे मुहमद अब्दुल हख खमर साब जो कि स्टेट सेकरेटरी है तेलेंगना राश्टर समीती के और साथे साथ गेस्ट थे आदिल बिन इशाख अफरोस जो कि जनल सेकरेटरी है ट्रेडेशन रस्लिंग एस्सोसेशन आफ तेलेंगना की यह बहुत ही एहम टॉपिक है कि नौजवान जिन्दगी कैसे गुजा रहे हैं आई दिखते हैं इस इवेंट के शॉर्ट हाइलेट्स मुझर पीछे ही है और सबसे जयादा इटानीम में हम लोग बहुत पीछे है इसलिए जेराब टैरिकर साब ढ मोहमद जाहर साब जो विजन है उनका उसको तो जो है हम कामियाभी से जो है अभी तक दस साल हो चुका है कामियाभी से आगे लेकर चल रहे हैं और अला साला चाहा तो इंशाला हम आगे भी अपने उप्रों केशी में लगाने के लिगा अज बड़ी मसरत का दिन है बड़ी खुशी की बात है अजीम शख्यत मेर मोतिuszर अलीख खान साभ हमारे साथ है पीवीज जिए इंस्टूशन के साथ है हमारे और हमारे लिए बहुत फखर की बात है खुशी की बात है करde ही हमारे पास आए और हमारे बच्चों की खेमत अफ़जा ہी किए ये हमारा institute जो है अलहमदोल्बा ये हमारा institute दस साल से ज्यादा हो चुके है एक हिसाब से देखा जाए तो चौदा साल से हम काम कर रहे हैं डेडिकेशन के साथ काम करने की फिकर कर रहे हैं हमारा मकसद ये रहा कि मुसल्मानों के अंदर अगर तालीम आ गई तो सब कुछ आ गया इस मकसद को लेके आगे बढ़ रहे हैं इंशाला हमारे पास अब 10th क्लास में अलहमदोल्ला 300 से जादा स्टुडेंट्स है इंशाला और भी स्टेंट बढ़ाने की भी कोईशिक करें हम लोगे स्सलाम आलेकुम रहमतुल्ला सबसे पहले मैं जाहिद साब को और सारी टीम को मुबारक बात देना चाहूंगा जो एक बहतरी इंस्टिटूशन चला रहे हैं पी वी जे हैं या उनकी तालीम हिफ्स करते करते छूट जाती है वैसे हुफाजिकराम को लेके ये लोग काम कर रहे हैं और टेंट का एक्जाम यहाँ से बच्चों को दिला रहे हैं सबसे ज्यादा मुझे खुशी हुई और इसके साथ साथ बच्चियों में तालीम के बारे में बच्चियों को ज्यादा तालीम हासिल करने के लिए उजागर कर रहे हैं और एक बहुत अच्छा काम है और इन्शाला लगों को तरकी दे हम सारी टेम मेरी भी इनके साथ काम करेगी जो भी स्पोर्ट का मामला होगा जो भी फिल्ड में ये काम करना चाहते हैं मुझे जब भी बुलाएंगे मैं यहां पर आऊंगा और मैं आके देखा कि बच्चियां बहुत ज्यादा जोख और शोड़ से मतलब अपने जो जो शोख है उससे पढ़ रहे हैं और कई बच्चियों को मैं देखा जब मैं बात कर रहा था तो बच्चियों के अंदर एक चमक मैसूस किया मैं कि उनके अंदर आगे बढ़ने की बहुत चाहत है अल्ला उनको कामियाभी दे और पी वी जे स्कूल आफ एजुकेशनल अकाड़ेमी के जैसा आप लोग भी काम कीजिए और ऐसे अकाड़ेमी जो तालीम का काम एजुकेशन का काम कर रहे हैं हम तमाम लोगों को इनका साथ देना चाहिए और जिस तरीके से ये कम चार लड़कियों से ये लोग शुरू किये इंस्टिट्यूट और माशालला साड़े तिन सो बच्चे बच्चिया यहां पर मौजूद है मुझे खुशी है और साथ में जो हमारे स्पूर्ट्स के हیदरबाट डिस्टिक मास रेसलिंग के प्रेसिड़न साब यहां पर आए हैं इन्होंने यहां पर आके बच्चों में बच्चों में एक मास रिसलिंग का, स्पोर्स का भी शौख यहां पर डाला और एक कॉम्पेटिशन मकाबला यहां पर मनकिद हुआ जिसमें बच्चों को हिम्मत अफजाई और बच्चों को हिम्मत अफजाई की गई क्योंकि एजूकेशन के साथ साथ स्पोर्ट का होना बच्चों और बच्चों में जरूरी है क्योंकि अगर हमारी हेल्थ अच्छी रहेगी तो हम हर काम कर सकते हैं अगर हमारी हेल्थ अच्छी नहीं रही तो हम ना पढ़ सकते हैं ना कोई काम कर सकते हैं इसलिए प्यारे निबी सुल्दाओं अल्यूस्लम ने फर्माया हदीस के अलफाज है कि अल्ला ताला को एक कमजोर मुमिन से ज्यादा अल्ला ताकतवर मुमिन पसंद है तो इसका काम करना चाहिए तालीम भी जरूरी है स्पोर्ट भी जरूरी है इस दोनों चीज़ों को लेके हम तमाम लोगों को चलने की जरूरत है जजाकर लाखे मैं योद को ये मेसेज देना चाहूंगा कि आजकल जो जागने का मजगला हो चुका है ये जागने का मजगला कम करना चाहिए रात में जो जाग रहे हैं जागने का अगर मजगला कम हो गया आटोमेटिक आपकी हिल्ट अच्छी हो जाएगी और दूसरा वक्त के बारे में अल्लादाला हमसे सवाल करने वाले हैं मैंने तुमको फुरसत के अखाद दिये थे तुमने इसको कहां इस्तेमाल किया तो यंगस्टantic से मैं केराना चाहँगा अपने फुरसत के उखाद को अच्छी जगा पे लगाइए और माबाप की फर्मा मढर्दारी करिए माबाप के दुआइं लिजिए जो माबाप के दुआइं लिता है वो यहां पर भी कामियाब होगा और वहां पर भी कामियाब होगा जजाके लाख खेर अज़ाद बात देना चाहूंगा आप वीजिये इजुकेशनल सुसाइडी के तमाम जम्मेजारान को आसर पिजाहिद साहब को जिनोंने एक बहतरी अकैडेमी का किया है और इंशाला इंदा साल जुनियर कॉलिड की शकल में आप लोगों को मिलेगा जुर्दार मैं चुपरियादा के साथ आप लोगों के सामने मुझे बात करने के लिए यहां पर बुलाया गया है हभी वे आप तमाम लोगों ने मेरे टाइटिल्स सुले लेकिन उसके पीछे क्या उसका राज है आप तमाम लोगों को मैं बताना चाहूंगा किस तरीखे से हम आगे बढ़े और किस तरीखे से हमको कामिया भी मिली तो ये कोई इजी काम नहीं था बच्चो बहुत महिनत के रुने के बाद ये टाइटिल्स हासिल हुए और जब महिनत इनसान करता है अलगाला खुरान में फरमाते है अगर इनसान महिनत करे तो अलगाला फरमाते है महम उसको उसमें कामिया भी देने वाले है तो कामिया भी किस तरीखे से मिलेगी चार चीज़ आप लोग याद रख लीजे पाच चीज़ पाच चीज़ अगर आपके देहन में बढ़ गए तो मैं समझेंगा कि यहाँ पर मेरा आना कामिया भो गया ebenfalls पाच चीज़ जहन में रखना बहुत दरूरी है पहला है डिसिप्लिन हमारे पास डिसिप्लिन होना दरूरी है पहला क्या है डिसिप्लिन दूसरा है हार्ड वर्क तीसरा है टार्गेट और चौथा जो सबसे important है बच्चो जो हम लोग अक्सर फूल जाते हैं अक्सर हम 8, 9, 10 या intermediate में आ जाते हैं तो ये चीज हमारे दिमागों से निकल जाती है लेकिन मैं आप लोगों को याद दिलाने के लिए आया हूँ चौथी चीज है माबाप की फर्मावरदारी असलाम आलेकुम रहमतुल्ह वबरकातों मैं तमाम साथियों का शुकर गुजार हूँ जो जहें मुझे इस खिदमत का मौका दिये और हमारे महमान गेस्ट जो जहें मौतिशम अलिय खान साथ जो जहें तारुफ के मौताज नहीं है अलहमदे लिल्ला हर बच्छा बच्छा जहें इनको जानता है क्योंके ये जो है इस्पोर्ट्स की दुनिया में बहुत ही मशूरों मारुफ है मैं जो है मैं इसलिए काम कर रहा हूँ कि जो है तंदरुस्ती हजार निमते और अल्ला Хाण की रसूल सल्ला ओ सल्म भी तर्माएै कि कमज़र मौमिन से खवी हम मielा ओ? अप को तי Rama रहा हूँ दुच्मन के में । ऐ 70 आज हमारे साथ महां बुरी आदते हैं बुरा माशरह हैं और बुराही हैं से रहा हैं आप लोगों से गुजारिश है के उसको इंदर शरीख होई है